Hello friends, welcome to PSR, I am Lina Jain, for learning Photoshop from basics to advanced, please subscribe to this channel and press the bell icon to get all new updates. आज का हमारा टॉपिक है, how to create silver text in Photoshop, तो चली शुरू करते हैं, सबसे पहले फाइल मेन्यू में जाएंगे, न्यूप पे क्लिक करना है, याँ पे width 1 to 8 0 है, height 7 to 0 है, pixels में ही रखना है आपको, resolution 72 है, color mode RGB color selected है, background contents white selected है, इसके बाद OK पर क्लिक करना है आपको, अब हमें इसमें black color fill करना है, तो आप देख सकते हैं, यहाँ पे मेरा foreground color black set है अगर आपका नहीं है, तो आपको D की प्रेस करना है, तो यह by default foreground color black और background color white set हो जाएगा, इसके बाद यहाँ से paint bucket tool select कर लेंगे, और फिर यहाँ पे click करेंगे, आप देख सकते हैं, black color fill हो गया, अब हमें यहाँ पे text type करना है, तो इसके लिए यहाँ से type tool select कर लेंगे, font आप यहाँ पे देख सकते हैं, मैं आनन्दा black color के जो font है, यह वाला use कर रही हूँ, यहाँ पे click करना है, और white color select कर लेंगे, इसका hashcode आप देख सकते हैं, 6F हैं, इसके बाद OK पे click करेंगे, और फिर यहाँ पे click करके, जो भी text आपको type करना है, वो type कर लेना है, तो मैं यहाँ पे type करना है, इसके बाद यहाँ पे click करना है, अब हमें text की size बढ़ाने है, तो इसके लिए control की को hold करते हुए, T की press करेंगे, और फिर alt और shift की को hold करते हुए, यहाँ corner से इसे drag करना है, बाहर की तरफ, और इसे यहाँ पे set कर देना है, इसके बाद यहाँ पे click करेंगे, अब इसे screen में fit करने के लिए control की को hold करते हुए, जिरो की press करना है, और फिर text वाली जो लाहर है, इस पे right click करेंगे, blending options में जाएंगे, और यहाँ पे bevel and embos इसे select करना है, यहाँ पे style में inner bevel रखना है, technique smooth ही रखना है, depth 100% रखेंगे, direction up रखना है, और size यहाँ पे बड़ा लेंगे हम, 20 pixel कर लेंगे, soften value 0 pixel रखना है, angle 120 degree रखना है, use global light को check रखेंगे, और altitude 30 degree रखना है, और gloss contour हम change करेंगे, इसके लिए यहाँ पे click करना है, और यहाँ से हम ring वाला select करेंगे, आप देख सकते हैं, hover करने पे नाम लिखा हुआएगा ring, तो इसे select कर लेंगे, इसके बाद यहाँ पे click करना है, highlight mode screen ही रखना है आपको, color white रखना है, opacity 75% रखना है, shadow mode multiply रखना है, color black और opacity 75% रखना है, इसके बाद contour इस पे click करना है आपको, और यहाँ पे contour change करेंगे, यहाँ पे click करना है, और यहाँ पे यह वाला select कर लेंगे, contour rolling slope, इस पे hover करने पे नाम लिखा हुआएगा, आप देख सकते हैं, rolling slope descending, तो इसे select कर लेंगे, इसके बाद यहाँ पे click करेंगे और range यहाँ पे अभी 50% है, तो इसे बढ़ा लेंगे, 100% कर लेंगे, आप देख सकते हैं, यहाँ पे difference, इसके बाद okay पे click करना है आपको, आप देख सकते हैं, हमारा silver text complete हो गया, तो दोस्तों, आज के वीडियो में इतना ही, So friends, I hope you like this video, if you are new to this channel, then please subscribe to this channel and press the bell icon,